लालू के बड़े लाल तेज प्रताप यादव बिहार विधान सफा चुनाव से कटना चाहते थे और MLC चुनाव के लिए उतरना चाहते थे लेकिन अंतिम समय में छोटे भाई तेजस्वी आदव ने उन्हें रोक दिया और उनका ये ख्वाब MLC बनने का ख्वाब अधूरा रहे गया आखिर तेजस्वी आदव ने उनका रास्ता क्यों रोका तेजस्वी आदव क्यों नहीं चाहते थे कि तेज प्रताप यादव MLC बने और इसके बाद क्या क्या तेज प्रताप यादव अब महुआ विधान सफा चुनाव लड़ेंगे आपको बताते हैं और तलब है कि लालुक प्रसाद यादव के बड़े बेटे तेज प्रताप यादव महुआ विधान सफा से विधायक हैं लेकिन इस बार बिहार विधान सफा चुनाव लड़ना नहीं चाहते थे और परिशत की खाली 9 सीटों में से राज़त के कोटे की सीट पर बिहार वि परिश्ट नेताव का मानना था कि तेजस्वी आदव को विधान परिशत जाना चाहिए इसके पीछे जो कारण बताया जा रहा था वो ये था कि बिहार विधान सभा चुनाव में अब कुछ ही दिन बचे हैं और लालु प्रसाद के जेल में रहने के कारण तेजस्वी आद बिहार विधान परिशत के सदस से बन जाते हैं तो उसी स्तिती में वे आराम से 243 सीटों पर खुल कर चुनाव प्रचार कर पाएंगे बताया जाता है कि तेजस्वी आदव विधान परिशत में जाने को लेकर सहमती जता दिये थे लेकिन यहां टकरा फिर दोनों भायों के बीच हो गया इस स्तिती में लालू ने बीच का रास्ता निकाल कर बाहर के लोगों को पाटी का प्रत्याश्री बना दिया पाटी सुत्रों की माने तो तेजप्रताप पर तेजस्वी के विधान परिशत भेजे जाने को लेकर लालू परिवार में कई बार मिटिंग भी हो चुकी है लेकिन तेजप्रताप अपने फैसले पर अड़े हुए थे जबकि तेजस्वी ने विधान परिशत में जाने का मन बना लिया था बताया जाता है कि डाबी देवी ने भी कई बार तेजप्रताप को समझाने की कोशिश की लेकिन इस मुद्दे पर वो तस से मस नहीं हुए अंतता दोनों भाईयों के टकराव की वज़े से राजत प्रमुख लालू प्रसाद ने परिवार के बाहर के लोगों को पार्टी क प्रत्याशी बनाने का फैसला लिया ऐसे में बड़ा सवाल यह है कि आखिर तेजप्रताप महुगा विधान सवाश्रत्र से क्यों लड़ना चाते अकशर ये सवाल भी उट रहा है लोगों के जहन में ये सवाल उमड़ प्रहा है कि आखिर तेज प्रताप यादव को किस बात का डर है सवाल की जो जवाब सामने आ रहे हैं उसको अगर देखा जए तो ऐसा लगता है क्योंकि तेज प्रताप यादव के खिलाफ महुआ विधान सभाश्रत्र से एश्वरा राय की उतरने की खबर है ऐसा भी कहा जा रहा है कि चंडुरिका राय अपने अपमान का बदला लेने वाले हैं और उन्हें नितिश कुमार का भी समर्थन प्राप्त है यानि कि अगर तेज प्रताप यादव महुआ विधान सभाश्रत्र से उतरते हैं तो उनका सीधा जो सामना है वो उनकी पत्नी अश्वरा राय से होगा ऐसे में कही ना कहीं तेज प्रताप यादव को इस बात की भनक है और यहीं वज़ा है कि तेजप्रताप्यादव MLC बनना चाहते थे विधान सभाचुनाव के लिए वो महुआ विधान सभाच्यत्र से उतरना नहीं चाहते थे लेकिन अगर महुआ से तेजप्रताप्यादव नहीं उतरते हैं तो ऐसा भी कहा जा रहा है कि अश्वरा राय रागोपूर से उतर सकती हैं और तेजस्वी के खिलाब यह बड़ी टक्कर होगी देश और दुनिया के तमाम अब रेट्स के लिए हमारे साथ बने रही हैं और देखते रहे हैं नियुज़ फोनेशन नमस्कार